आज मैं आपके लिए बेडशीट हॉल लेकर आई हूँ तो बिना देली की कंटिन्यू करते अपना वीडियो और मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ तो जो मेरी फर्स बेडशीट होने वा पर यह थोड़ा ग्रीन कलर में आई है बट में थोड़ा येलविश लाइम कलर था इसलिए मैंने मंगाई थी मुझा अच्छी लगे थी ऑल्दो यह बहुत अच्छी है नो डाउट कलर अच्छा है प्रिंट अच्छा है यह राजस्तानी जैपूर यह प्रिंट टाइप है इसकी जो कॉलिटी की बात है इसको जो कपड़ा है कपड़े की कॉलिटी यह है 100% कॉटन उसमें लिखा भी था और यह आप फील करोगे तो कपड़े की कॉलिटी बहुत अच्छी है इतनी कुछ खास डीटेलिंग नहीं है नॉर्मल जो बूटियां होती है जैपूरी प्रि मुझे जीव हूँ है मैं आपको दिखा देती हूँ लेकिए यह बेट शीट ऐसी ही है जैसे यह पिल्लो कवर है इस टाइप की बेट शीट है यह पूरी और यह भी कॉटन का है अभी मैंने इसको यूज नहीं किया तो मेरे को नहीं पता कि कॉटन में श्रिंग होने की चां सब्सक्राइब कर देख सकते हैं अगर आपको किसी भी बेट शीट का लिंक चाहिए होगा तो आप मुझसे कमेंन सेक्षिन में पूच सकते हैं तो अब जो सेकेंड बेट शीट होने वाली है वो तोड़ी फंकी सी है यह भी मेरी फेवरेट थी मुझे बहुत अच्छी लग प्रेंट यह प्रेंट है और यह अच्छी लगी थी मुझे हाट प्रेंट के अंदर अलग अलग तोलर्स है यह फूरी बेट शीट अलवर यह जो बेट शीट है वो हाट्स वाली है यह अगर मैं इसके मैटीरियल की बात करूं तो गाइस यह ग्लेज कॉटन है यह प्यूर कॉटन नहीं है मुझे नहीं पता ग्लेज कॉटन यह कैसा रहेगा मैं यूज करूंगी तब ही मैं आपको बता पाऊंगी बट यह अभी तक तो मुझे जो इसका मैटीरियल है जो कपड़ा है वो मतलब ठीक लग रहा है जिस प्राइस पर मैंने यह बैटशीट ली है तो अगर आप लोगों को भी पसंद आती है देखो थोड़ी फंकी टाइप की बैटशीट है तो मुझे इसलिए पसंद आई नॉर्मल हम लोग फ्लार प्रिंट की और लीव्स प्रिंट की और जैसे मैंने आपको जैपुरी प्रिंट की जो बैटशीट दिखाई है यह सब तरीके की बैटशीट हम यूज करते ही है तो मैंने सोचा कि वायर नौट की हम थोड़ी फंकी सी बैटशीट यूज करके कुछ ओ करना हो तो मुझे से कमेंट सेक्शन में इसका लिंक ले सकते हैं और इसकी भी बहुत सारी टाइक कि और भी प्रिंट है जो की आप चेक out कर सकते हैं तो चलते हमनी तो फ्रेंस नेक्स बेड़ शीट है मेरी ये पिंक कलर की इसके उपर मैं आपको इसका पिलो कवर दिखा देती हूं कि कौन सा डेजाइन है इस त्राइब का कुछ अबस्ट्राक लीफ और कुछ इस त्राइब का डिजाइन है देख सकते हो आप इसके साथ भी दो पिलो कवर रिसीव हुए है और आपको मैं इस बेड़ शीट के एक खास बात बताती हूं यह मेरको इलास्टिक फिटिंग के साथ मिली है यह इसकी बहुत अच्छी बात लगे मुझे कि इसमें इलास्टिक फिटिंग है कि आप अपने जो आपका मैट्रेस ह इसकी बेड़ शीट के साथ नहीं होगी तो इसलिए मैंने यह ओडर करी थी क्योंकि इसमें लास्टिक गिवन था तो आइवांटेट ट्राय कि यह कैसा फिट बैठता है अपने हमारे बेड़ पे इसका जो मैटीरियल की बात करें तो यह भी है ग्लेस पॉर्टन तो आइड उतना आइडिया नहीं है बट ऐसी एससके कोई डी टेलिंग बहुत जादा नहीं है और इसको मैं कैसे डिस्क्राइब कर मुझे यह भी नहीं समझा रहा तो मैं आपको बस दिखा रही हूं अगर आपको पर्चेश करनी हूं इसमें भी बहुत सारे कलर्स एंड प्रिंट्स लगती है तो आप देख सबते हो यह कुछ ऐसी बेट शीट है लीफ प्रिंट वाली बहुत बड़ी-बड़ी लीफ पनीने इसके उपर देखिए लेकम साथ में इसका कोवर असने गोरीफ और लेकम के साथ जएक सब्गे के साहए की लिए सौने और फूरी होственно मुझे आपनी अपनी नेक्स मेटशीट अ तो अब जो मैं बेट शीट लेकर आई हूँ यह मेरी इस हॉल की लास्ट बेट शीट है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ वह है कुछ इस टाइपी यह 100% कॉटन मेटीरियल है यह भी ताइंड ऑफ राजस्तानी जैपूरी प्रिंट है जो यह बेट शीट है आप देख स बहुत अच्छा है और यह वाली और जो फर्स बेट शीट में आपको दिखाईती वह यह दो रेकमेंडेड हैं हाइली रेकमेंडेड क्योंकि एक तो कॉटन की है और उपर से इनका रेट भी रीजनेबल है अफोडेबल है तो यह है मेरी लास्ट बेट शीट और इनका कोई और गोटन की आसा बॉर्डर नहीं है नॉर्मल इसमें यह स्टेचिंग हुई हुई है कोई बॉर्डर वगएर गिवन नहीं है और जो इसके पिलो कबर्स है वह कुछ इस टाइप के है यह देखिए दो पिलो कबर्स है इसके साथ भी यह वो कुछ ऐसे है फिर थोड़ा ला यहां पर मैं पिक्चर लगा दूगी कि यहां पर मैं पिक्चर लगा दूगी कि यह वीडियो में यहीं एंड करती हूँ होप करती हूँ कि आपको यह वीडियो अच्छी लगेगी और अच्छी लगेगी तो आप लाइक जरूर करेंगे तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाई